हम लोग अपनी ज़रूरत के हिसाब से अपने डे टू डे लाइफ में अलग अलग टाइप के कपड़ों का यूज़ करते हैं। कपड़ा कॉटन का भी हो सकता है जो कि हम लोग गर्मियों में पहनना पसंद करते हैं, और कपड़ा वुलन भी हो सकता है जो कि हम लोग ठंड के समय में पहनना पसंद करते हैं। इसके अलावा और भी टाइप हो सकते हैं जैसे कि पॉलिस्टर हो गया, रेयॉन हो गया, सिल्क हो गया एटसेट्रा। हर एक टाइप के कपड़ों को हम लोग फाइबर से बनाते हैं और फाइबर से लेकर कपड़े बनाने तक में जो भी प्रोसेस इन्वॉल्व होता है उसको हम लोग इस चैप्टर में डिटेल में पढ़ने वाले हैं। हमारे चैप्टर का टॉपिक है फैब्रिक एंड फाइबर। इसमें हम ये भी देखेंगे कि फाइबर कितने टाइप के होते हैं और उनके सोर्सेज क्या-क्या हैं। इससे पहले मैंने DAV class 6 के जितने सारे वीडियोस अपलोड किए हैं सभी आपको PLAYLIST में SUBJECT वाइज अलग-अलग मिल जाएंगे। आप वहां पे जाके वीडियोस को देखना और अगर कंटेंट हेल्पफुल लगे तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह DAV class 6 के लिए वीडियोस आते रहते हैं। चैप्टर को पढ़ने से पहले हम लोग देख लेते हैं कि इस चैप्टर में हमें कौन-कौन से टॉपिक्स कवर करने हैं। सबसे पहले तो हम लोग पढ़ेंगे टाइप्स ऑफ फाइबर। फाइबर जो होता है मेनली दो टाइप का होता है। पहला जो है वो है नेचुरल फाइबर और दूसरा है सिंथेटिक फाइबर। नेचुरल फाइबर का जो एग्जाम्पल है वो हो गया कॉटन, जूट, कॉयर, लिनन और सिल्क। ये सारे इसके एग्जाम्पल हो गए। उसके बाद सिंथेटिक फाइबर का एग्जाम्पल हो गया नाइलॉन, टेरिलीन और रेयॉन। ये सब एग्जाम्पल्स को अच्छे से याद रखना, इसके बारे में डिटेल में हम लोग चैप्टर में पढ़ेंगे। उसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा वो होगा हमारा प्रोडक्शन ऑफ क्लॉथ। कपड़ा बनाने का जो प्रोसेस होता है उसमें क्या-क्या स्टेप्स होता है उसके बारे में डिटेल में हम लोग इस टॉपिक के अंडर में पढ़ेंगे। तो अब यहाँ से रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे लिखा है we need clothes to protect our self from heat, cold, rain and germs. हमें जो कपड़े चाहिए वो हमें चार चीज़ों से बचाता है मेनली। पहला तो हो गया हीट, गर्मी से बचाता है, उसके बाद ठंड से बचाता है, रेन यानी कि बारिश से, एंड इवन जर्म से भी हमें बचाता है, वो कीटाणुओं से भी बचाता है। Early human being wore clothes which were made from plant leaves and animal skin. Early man यानी कि आदि मानव जो कपड़ा पहना करते थे वो कपड़े किससे बने होते थे? प्लांट लीफ से और जानवरों के चमड़ों से, पत्तों से बने होते थे और जानवरों के चमड़ों से बने होते थे। Nowadays clothes are generally made from long threads called fibre. और आजकल जो हम लोग कपड़े यूज़ करते हैं वो कपड़े बहुत लंबे लंबे धागों से बने होते हैं और इन्हीं धागों को हम लोग फाइबर कहते हैं। The fibres are either woven और knitted to make a fabric. और फाइबर को हम लोग बुनकर फैब्रिक बनाते हैं। अब आगे यहाँ पे लिखा है the fabric is then used for making clothes which we wear. और उस फैब्रिक को बाद में हम लोग सी लेते हैं अपने हिसाब से और सिलने के बाद हम लोग उसको एज ए क्लोथ यूज़ करते हैं। The nature of cloth that we need to wear varies from season to season and from place to place. जो कपड़े हम बद-, पहनते हैं वो सीजन टू सीजन भी बदलते हैं और प्लेस टू प्लेस जगह के हिसाब से भी बदलते हैं। Let us learn more about the different type of fibres. अब हम लोग यहाँ पे अलग-अलग टाइप के फाइबर्स के बारे में पढ़ेंगे। उससे पहले यहाँ पे डू यू नो में एक पॉइंट है, यहाँ पे लिखा है the word sari comes from a Sanskrit word that just means cloth. Sari जो है एक Sanskrit वर्ड से लिया गया है और इसका मतलब होता है कपड़ा।
Saris were first mention in Vedas way back in 600 BC और 600 बीसी के समय में ही वेदों में साड़ी के बारे में मेंशन किया गया था। तो अब आते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पे जो कि है नेचुरल एंड सिंथेटिक फाइबर। ये दो अलग अलग टाइप का फाइबर है और ये हमने कैटेगराइज किया है इसके सोर्स के बेसिस पे। जो हमारे नेचर में अवेलेबल है उसको हम लोग बोलेंगे नेचुरल फाइबर, और जिसको हम लोग बनाते हैं जो मैन मेड फाइबर है उसको हम लोग बोलेंगे सिंथेटिक फाइबर। बहुत सिंपल है। तो यहाँ पे नेचुरल फाइबर के बारे में लिखा है, उससे पहले यहाँ पे कुछ लिखा है, इसको रीड कर लेते हैं। यहाँ पे लिखा है fibres can be classified into two types, namely natural fibre and synthetic fibre. The classification is based on their source. ये हमें कहाँ से मिलता है उस आधार पे यहाँ पे क्लासीफाई किया गया है। पहला है नेचुरल फाइबर। नेचुरल फाइबर किसको कहते हैं? Fibres which are obtained from natural sources, जो हमें प्रकृति से मिलता है, that is plant and animal. या तो वो हमें प्लांट से मिले या तो किसी एनिमल से मिले, तो उसको हम लोग नेचुरल बोलेंगे। Are called natural fibre. Fibres obtained from plant are called plant fibre. अब देखो नेचुरल फाइबर को फिर फिर से दो कैटेगरी में बांटा गया, एक हो गया प्लांट फाइबर और एक हो गया एनिमल फाइबर। तो प्लांट फाइबर किसको बोलेंगे, नाम से ही पता चलता है। The fibres that are obtained from plant, जैसे कि कॉटन हो गया, जूट हो गया, कॉयर हो गया, लिनन हो गया, ये सब प्लांट फाइबर हैं, हमें प्लांट से मिलते हैं। उसके बाद है fibres obtained from animals are called animal fibre. और ऐसे फाइबर जो कि हमें एनिमल से मिलते हैं उसको हम लोग एनिमल फाइबर बोलेंगे, जैसे कि ऊल हो गया, ऊन हो गया, उसके बाद सिल्क हो गया आर एनिमल फाइबर। ऊन हमें मिलता है शिप के बाल से, और उसके बाद सिल्क हमें मिलता है, एक सिल्क वॉर्म होता है, कीड़ा होता है, उससे हमें सिल्क मिलता है, इसीलिए वूल और सिल्क एनिमल फाइबर कहलाता है। Let us learn more about this different type of fibres. अब हम लोग सारे टाइप के फाइबर के बारे में एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहला और जो most commonly use type of fibre है वो है कॉटन, यानी कि सूती का कपड़ा। सूती का कपड़ा जो होता है वो हम लोग पहनना पसंद इसीलिए करते हैं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल होता है और उसके बाद ये चीपर भी होता है अदर टाइप ऑफ फाइबर के कंपैरिजन में। तो यहाँ पे इसके बारे में लिखा है इट ग्रोज ऑन प्लांट्स, ये प्लांट पे ग्रो होता है, यानी कि ये प्लांट फाइबर हो गया। Cotton plants well grow well in black soil, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कॉटन प्लांट कहाँ पे ग्रो होता है? काली मिट्टी में ये अच्छे से ग्रो हो पाता है। ब्लैक सॉइल जो होता है is fine as it remains dry from top but remains the moisture inside. मतलब ब्लैक सॉइल जो होता है ये बहुत फाइन, इसका जो पार्टिकल होता है बहुत पतला होता है, बहुत फाइन पार्टिकल होता है, और इसका ऊपरी लेयर जो होता है ये बहुत सूखा होता है, ड्राई होता है, और इसका जो निचला लेयर होता है इसमें मॉइस्चर कंटेंट होता है, यानी कि नमी होता है उसमें, जिसके कारण प्लांट को ग्रो होने में हेल्प मिलता है अच्छे से।
This help the plant to grow, और इसके कारण प्लांट अच्छे से ग्रो हो पाता है। Warm and humid climate, warm मतलब गर्म एंड ह्यूमिड मतलब ऐसा क्लाइमेट जिसमें वाटर वेपर प्रेजेंट हो। Warm and humid climate having temperature of over 16 degree centigrade, और ऐसा क्लाइमेट जिसका टेम्परेचर 16 डिग्री सेल्सियस से ऊपर हो, provide the most suitable condition for the growth of cotton plant, और ऐसा कंडीशन कॉटन प्लांट के लिए बेस्ट होता है। तो इस पैराग्राफ में हमें क्या क्या याद रखना है, एक तो ये कि कैसा मिट्टी इसको चाहिए और टेम्परेचर और इन्वायरमेंट कैसा होना चाहिए कॉटन प्लांट के लिए, ये हमें इसमें याद रखना है। आगे यहाँ पे लिखा है cotton is obtained from the fruit called bolls. Cotton जो होता है हमें कॉटन प्लांट के फ्रूट से मिलता है, जिसको हम लोग बॉल्स बोलते हैं। यहाँ पे ये वाला पिक्चर देख रहे हो, इसी को हम लोग बॉल्स बोलते हैं। Farmers pick, farmers pick out cotton from these bolls. Farmer जो होते हैं, किसान जो होते हैं, इन बॉल से कॉटन को ले लेते हैं, निकाल लेते हैं। This cotton has thin fibres in it. इस कॉटन के अंदर बहुत पतले पतले रेशे होते हैं, बहुत पतले पतले धागे होते हैं। These are separated by combing, और इसको हम लोग कॉम्बिंग करके सेपरेट कर देते हैं। कॉम्बिंग जो होता है एक तरीके से कंघी करने को हम लोग बोलते हैं, लेकिन कंघी जो होता है हम लोग घर में जो करते हैं उस कंघी से हम लोग यहाँ पे कॉम्बिंग नहीं करते हैं, हम लोग इसको मशीन से कॉम्बिंग करते हैं, क्योंकि ये बहुत फाइन थ्रेड्स होते हैं, बहुत फाइन फाइबर्स होते हैं और इसको अलग करना पॉसिबल नहीं है हाथ से। तो मशीन से इसमें कॉम्बिंग होता है और उसके बाद लंबे लंबे थ्रेड्स बनाए जाते हैं उसी के। दूसरा जो नेचुरल फाइबर है वो है जूट। जूट से हम लोग रस्सी भी बनाते हैं, पैकेट भी बनाते हैं। तो इसके बारे में यहाँ पे लिखा है it is also obtained from plant, ये भी प्लांट से हमें मिलता है, इसलिए इसको भी हम लोग प्लांट फाइबर बोलेंगे। It is also called the golden fibre, इसको हम लोग गोल्डन फाइबर इसीलिए बोलते हैं क्योंकि ये गोल्डन कलर का दिखता है, ब्राउन कलर का दिखता है। Because of its colour. It is obtained from a bark of a jute plant which grows well in alluvial soil. Alluvial soil भी एक मिट्टी का टाइप है, इसमें ये क्या बोलते हैं, जूट प्लांट अच्छे से हो पाता है। Jute plant uses up the fertility of the soil to a large extent, मतलब जो जूट प्लांट होता है इसको बहुत ज़्यादा फर्टाइल मिट्टी चाहिए, मतलब बहुत ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी चाहिए, तभी ये हो पाता है। Fresh soil is therefore needed every year for growing jute plant, इसीलिए हर साल फ्रेश सॉइल चाहिए, यानी कि जूट प्लांट को उगाने से पहले कुछ समय के लिए हमें कुछ भी नहीं उगाना पड़ता है ज़मीन पे, तभी जूट प्लांट अच्छे से हो पाता है। अच्छा, यहाँ पे लिखा था कि it is obtained from the bark of jute plant, इसका क्या मतलब हुआ कि जो जूट का पौधा होता है उसका जो तना वाला पार्ट होता है, तना के ऊपर एक लेयर होता है, उसका छिलका होता है, उस छिलका को जब हम लोग छीलते हैं ना तो हमें जूट मिलता है। तो अगर पूछा जाए एग्जाम में कि जूट प्लांट से हमें जूट किस पार्ट से मिलता है, तो हम लोग क्या बोलेंगे, ये हमें मिलता है इसके बार्क से। उस बार्क के यानी कि उसके तने से उसका जो ऊपरी लेयर होता है हम लोग उसको छील लेते हैं और उस छिलका से ही जूट बनता है। आगे यहाँ पे लिखा है jute is Jute is used for making ropes, jute को यूज़ करके हम लोग रस्सी बनाते हैं, गनी बैग्स इस टाइप का बोरा बनाते हैं, कारपेट्स एंड मैट्स चटाई बनाते हैं, एमोंग मेनी अदर थिंग्स, और भी बहुत सारे सामान बनाते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट नेचुरल फाइबर है वो है क्वायर। क्वायर क्या होता है, जैसे कि नारियल खाए होगे तो उसको छीलने के बाद जो छिलका होता है उसमें जो फाइबर्स पाया जाता है, बहुत मोटा मोटा रेशा पाया जाता है उसका छिलका में, उसको यूज़ करके हम लोग रस्सी भी बनाते हैं, हम लोग चटाई भी बनाते हैं और इस तरीके का वेसल भी बना लेते हैं जिसमें हम लोग पौधों को लगा सकते हैं। तो उसके बारे में यहाँ पे लिखा है it is obtained from the outer covering of coconut which does not require very fertile soil for its growth. मतलब जो नारियल का जो ऊपर वाला छिलका होता है उससे हम लोग कॉयर बनाते हैं, उसको हम लोग कॉयर बोलते हैं और उससे हम लोग बहुत सारा सामान बनाते हैं। और इसको उपजाने के लिए जो नारियल का पेड़ होता है उसके लिए कोई फर्टाइल सॉइल नहीं चाहिए, यानी कि बहुत ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी नहीं चाहिए, ये भी याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Red and yellow soil is suitable for growing coconut, और रेड और येलो सॉइल जो होता है ये कोकोनट के ट्री के लिए बहुत सूटेबल होता है। Coir is used for making ropes, rope के लिए ये यूज होता है, फुट मैट्स चटाई के लिए, एंड मैट्रेसेस एटसेट्रा, ये सब सामान क्वायर से हम लोग बनाया करते हैं। ठीक है, अगला जो नेचुरल फाइबर है वो है लिनेन। लिनेन के बारे में यहाँ पे लिखा है it is obtained from the fibres of flax plant, एक पौधा का नाम ये है और इसी से हमें लिनेन मिलता है। The suitable soil for flax plant is alluvial soil, और इसके लिए जो सूटेबल मिट्टी है वो कौन है, एलुवियल सॉइल है, जिससे जिसपे हम लोग जूट भी उगाते हैं। जूट के लिए भी सूटेबल वही मिट्टी है और लिनेन के लिए भी वही मिट्टी सूटेबल है। एंड डीप लोम्स, और ये जो डीप लोम है ये भी एक टाइप ऑफ सॉइल ही है। Some of the products made of linen are aprons. Apron जो होता है हम लोग लैब में यूज़ करते हैं वो भी लिनेन से बना होता है। बैग्स भी बना होता है, towel, bed covers, apparel and clothing, ये सारे सामान हम लोग लिनेन से बनाते हैं। अगला जो नेचुरल फाइबर है वो है वूल, यानी कि ऊन। इसके बारे में यहाँ पे लिखा है it is obtained from the body coat of animals. जानवर का जो ऊपर वाला लेयर होता है, बॉडी के ऊपर वाला लेयर यानी कि उसका जो बाल होता है उससे हम लोग ऊन बनाते हैं, like sheep, goat, camel and some other animal. This body coat is called fleece, और इस बॉडी कोट को हम लोग फ्लीस बोलते हैं, जो शीप के ऊपर बाल होता है उसको। अगला जो नेचुरल फाइबर है वो है सिल्क। सिल्क के बारे में यहाँ पे लिखा है it is obtained from the silk worm. Silk worm नाम का एक कीड़ा होता है उससे हमें सिल्क मिलता है। These worms grow on leaves of the mulberry plant, और ये कीड़े कहाँ पे होते हैं, मलबेरी प्लांट नाम के एक पौधे पे ये कीड़े पाए जाते हैं। You will learn more about wool and silk in your higher classes, और वूल और सिल्क के बारे में हम लोग हायर क्लासेस में डिटेल में भी पढ़ेंगे। तो यहाँ तक तो हमने नेचुरल फाइबर्स के बारे में पढ़ लिया। अब जो दूसरा टाइप का फाइबर होता है वो होता है सिंथेटिक फाइबर, जो कि मैन मेड फाइबर जिसको हम लोग बोल सकते हैं।
यहाँ पे लिखा है synthetic fibres are prepared in the factories. इसको हम लोग फैक्ट्रीज में बनाते हैं यूजिंग अप्रोप्रिएट केमिकल्स। इसको बनाने के लिए हम लोग केमिकल्स यूज करते हैं। They are also called man made fibres. Obviously man बनाया है इसको, इसलिए हम लोग इसको मैन मेड भी बोलते हैं। जैसे कि नाइलॉन हो गया, टेरिलीन हो गया, rayon are some examples of the such synthetic fibres. ये सारे कुछ एग्जाम्पल हो गए। Synthetic fibres are better than natural fibres in some respect. और कुछ कारणों से सिंथेटिक फाइबर को नेचुरल फाइबर से अच्छा भी माना जाता है। क्यों माना जाता है? दे आर स्ट्रॉन्गर, पहले तो ये ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होते हैं, ज़्यादा मजबूत होते हैं। रिंकल फ्री, यानी कि ये श्रिंक नहीं होते, सिकुड़ते नहीं हैं। Have fast colour, do not shrink and not spoiled by moths. और इस पर कीड़े भी नहीं लगते हैं और इनका कलर भी बहुत अच्छा होता है, बहुत दिन तक टिकता है। इसीलिए इन सारे कारणों से सिंथेटिक फाइबर को हम लोग नेचुरल फाइबर से अच्छा मानते हैं। आगे यहाँ पे डू यू नो में एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट बताया गया है कि नाइलॉन जो है, जो कि एक सिंथेटिक फाइबर है, इसका नाम कैसे पड़ा। यहाँ पे लिखा है nylon was prepared for the first time by scientist in New York and London. मतलब न्यूयॉर्क में और लंदन में दोनों जगह पे वैज्ञानिक जो थे दोनों ने एक ही साथ आविष्कार कर दिया था नाइलॉन का। उसके बाद क्या होता है, therefore the name nylon was given to the fibre where N Y stands for New York and L O N stands for London. और इसीलिए उस सब्सटेंस का, उस फाइबर का नाम हमने नाइलॉन रख दिया, क्योंकि वो न्यूयॉर्क में भी बन गया था और लंदन में भी बन गया था एक ही साथ साइमल्टेनियसली। अब आते हैं इस चैप्टर के लास्ट टॉपिक पे, जो कि है प्रोडक्शन ऑफ क्लोथ। कपड़ा बनाने का जो प्रोसेस होता है उसमें कौन-कौन सा स्टेप्स इन्वॉल्व होता है उसके बारे में यहाँ पे हम डिटेल में पढ़ेंगे। यहाँ पे लिखा है let us now learn the basic details of the process of making clothes. The complete process of making clothes from its raw material involve various type of steps. These steps are given below in the sequence in which they are carried out. और जितना सारा स्टेप्स इसमें फॉलो किया जाता है सबको यहाँ पे सीरियली दिया गया है। सबसे पहले क्या होता है, collecting the fibre from the different source. यानी कि अगर वो नेचुरल फाइबर है तो हम लोग नेचर से उसको कलेक्ट करेंगे, और अगर आर्टिफिशियल है तो उसको हम लोग फैक्ट्री में बनाएंगे। उसके बाद क्या होगा, स्पिनिंग होगा। स्पिनिंग क्या होता है हम लोग देखेंगे। स्पिनिंग का मतलब बेसिकली होता है कि उस रॉ मटेरियल से हम लोग धागा बनाते हैं, तो धागा बनाने का प्रोसेस स्पिनिंग हो गया। उसके बाद वेविंग, यानी कि उस धागे को बुनकर हम लोग कपड़ा बनाते हैं। वेविंग के बाद होता है डाइंग, यानी कि उस कपड़े को हम लोग पेंट करते हैं। उसके बाद होता है प्रिंटिंग, यानी कि कपड़े पे हम लोग डिज़ाइन बनाते हैं। उसके बाद होता है फिनिशिंग, फिनिशिंग यानी कि आयरन वगैरह करते हैं हम लोग, कपड़े को स्ट्रेट करते हैं। और उसके बाद होता है टेलरिंग, यानी कि सिलाई।
सिलाई करने के बाद फाइनली हमें एक कपड़ा मिलता है जो कि हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में यूज़ करते हैं। तो सबसे पहला स्टेप है कलेक्शन ऑफ फाइबर्स। उसके बारे में यहाँ पे लिखा है workers collect fibre from different source. जो काम करने वाले मजदूर होते हैं हर एक सोर्स से फाइबर को कलेक्ट करते हैं पहले। For example cotton is collected from cotton balls and wool is collected from the fleece of sheep. इसके बारे में तो हमने पढ़ा, कॉटन कहाँ से मिलता है और वूल कहाँ से मिलता है, जहाँ जहाँ से मिलता है उसको पहले काम होता है कलेक्ट करना। अलग अलग सोर्सेज से फाइबर को कलेक्ट करने के बाद जो अगला स्टेप होता है वो होता है स्पिनिंग। स्पिनिंग के बारे में लिखा है यहाँ पे fibres are first made into long thread like strands. Fibres को हम लोग स्पिनिंग प्रोसेस के हेल्प से लंबे लंबे धागे में कन्वर्ट कर देते हैं। These are the these are then spun together to form yarn. और उसको एक रील में हम लोग लपेट लेते हैं और लपेटने के बाद जो ये चीज़ हमें मिलता है इसको हम लोग यार्न बोलते हैं। This process of making yarn from fibre is called spinning और यही प्रोसेस स्पिनिंग कहलाता है। उसके बाद यहाँ पे लिखा है a simple device for spinning is charkha. यहाँ पे तो ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड मशीन दिख रहा है। यहाँ पे ये जो मशीन यहाँ पे हमें दिख रहा है इसी को हम लोग स्पिनिंग मशीन बोलते हैं। तो एक बहुत सिंपल मशीन भी होता है जो कि गांधी जी यूज किया करते थे और उस मशीन को हम लोग क्या बोलते थे, चरखा बोलते थे। चरखा का जो चक्र होता था वही हमारे तिरंगा में भी यूज हुआ है। तो ये वाला पॉइंट एग्जाम में पूछा जाता है, इसको भी अच्छे से याद रखना। नेक्स्ट यहाँ पे जो अगला स्टेप है वो होता है वेविंग। वेविंग का मतलब क्या हुआ, बुनना। तो वेविंग के बारे में लिखा है it is the process of making cloth और फैब्रिक। ये प्रोसेस क्या चीज़ का होता है, कपड़े बनाने का होता है और जिसको हम लोग फैब्रिक बोलते हैं फ्रॉम यार्न्स। इस वाले रील से हम लोग कपड़े बना लेते हैं। This is done by a weaver और ये बुनने का काम जो करता है उसको हम लोग वेवर बोलते हैं। Who is a picture of attentiveness and concentration while using his weaving machine. और जब ये वेविंग मशीन को यूज़ किया जाता है ना तो उसमें बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन हमें देना पड़ता है, क्योंकि उसमें अगर एक धागा भी इधर उधर होगा तो कपड़ा अनइवन लगने लगेगा। अगर आपने आपके कपड़े से अगर एक धागा निकाल लिया जाए तो कितना गंदा दिखेगा। तो वही चीज़ यहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन लगता है, बहुत ज़्यादा अटेंटिवनेस लगता है। This machine is called loom और इस मशीन को हम लोग लूम बोलते हैं, वेविंग मशीन को। At some places weaving is still done on hand operated looms. बहुत सारे जगहों पे ये जो लूम होता है हैंड ऑपरेटेड होता है, यानी कि आदमी ही हाथ से करते हैं, और कॉल्ड हैंडलूम। और उस, उस मशीन को हम लोग हैंडलूम बोलते हैं जो कि हाथ से ऑपरेट होता है और जो कि ऑटोमेटिक चलता है। बहुत बड़े बड़े कारखानों में जो मशीन होता है उसको हम लोग सिंपली लूम कहेंगे। यहाँ पे ये जो मशीन है इसको हम लोग स्पिनिंग मशीन बोलते हैं और यहाँ पे ये वाला जो मशीन है इसको हम लोग लूम बोलेंगे। और ये हैंडलूम नहीं है क्योंकि ये हैंड ऑपरेटेड नहीं है, ये ऑटोमेटिकली बहुत बड़े बड़े कारखानों में कपड़ा बुनने का काम करता है। तो अब देखो कपड़ा तो बन के तैयार हो गया लूम पे, और उसके बाद जो स्टेप होता है वो होता है डाइंग स्टेप, यानी कि उसमें हम लोग कलर फिल करते हैं। डाइंग के बाद यहाँ पे लिखा है after the fabric is prepared, जब कपड़ा बन जाता है It is given different colours, उसमें हम लोग अलग अलग कलर फिल करते हैं। The process of colouring the cloth is called dyeing, और इसी प्रोसेस को हम लोग डाइंग बोलते हैं। This is done by a dyer, और ये जो डाइंग का काम करते हैं उनको हम लोग डायर बोलते हैं। Who soaks the cloth into solution of the dye, जो क्या करते हैं, एक डाई का सॉल्यूशन बनाते हैं, यानी कि एक रंग बनाते हैं और उसमें कपड़े को डाल देते हैं और कपड़ा उसी कलर का हो जाता है। डाइंग के बाद जो अगला स्टेप होता है वो होता है प्रिंटिंग स्टेप। प्रिंटिंग में क्या होता है कि अलग अलग डिजाइन्स कपड़े पे प्रिंट किए जाते हैं। ये हाथ से भी किया जाता है और आजकल तो मशीन ही आ गया, सब चीज़ मशीन से होता है, कुछ भी यहाँ पे हैंड ऑपरेटेड नहीं होता है। तो इसके बारे में यहाँ पे लिखा है to make the dyed cloth look more attractive, इसको ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाने के लिए beautiful patterns are printed on it, बहुत सुंदर सुंदर इस पे पैटर्न्स बनाए जाते हैं। This is done by a printer, इधर बाय हैंड और बाय यूजिंग अ मशीन। या तो उसको हाथ से मैनुअली किया जाता है या तो मशीन से ऑटोमेटिकली भी प्रिंटिंग प्रोसेस किया जाता है। प्रिंटिंग के बाद जो अगला स्टेप होता है वो होता है फिनिशिंग। अभी तक जितना भी स्टेप से कपड़ा गुजरता है उसमें कपड़ा बहुत ज़्यादा रफ हो जाता है, बहुत ज़्यादा कहीं कहीं पे श्रिंक भी हो जाता है। तो इसको सीधा करने के लिए फिनिशिंग प्रोसेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो यहाँ पे लिखा है the printed cloth is finally made smooth, उसको स्मूथ बनाया जाता है, सॉफ्ट बनाया जाता है और शाइनी बनाया जाता है। This is done by some special treatment called finishing. और कपड़े को स्मूथ, सॉफ्ट और शाइनी बनाने के लिए जो भी प्रोसेस, जो भी स्टेप्स लिया जाता है उसको हम लोग फिनिशिंग के अंडर में लाते हैं। फिनिशिंग के बाद जो लास्ट स्टेप होता है वो होता है टेलरिंग, यानी कि सिलाई। यहाँ पे पिक्चर में भी दिखाया गया कि कपड़ा सिला जा रहा है। उसके बारे में यहाँ पे लिखा है the finished cloth is then sent to the market from where we buy it. जो फिनिश हुआ कपड़ा होता है उसको मार्केट में भेज दिया जाता है और वहाँ से उसको हम लोग खरीद सकते हैं। We then get it stitch into different dresses by a tailor, और हम लोग दर्जी के पास जाके उसको अलग अलग ड्रेसेस बनवा लेते हैं उसी कपड़े से। आगे यहाँ पे do you know में दिया है नाइटिंग के बारे में, जिसके बारे में हमने स्टार्टिंग में डिस्कस किया था। लिखा है dresses like sweaters, pullovers and socks are made from woollen yarns, ये ऊन से बनाए जाते हैं by the process of knitting, और इस प्रोसेस को हम लोग निटिंग या नाइटिंग बोलते हैं। During knitting single yarn are hand knit और मशीन निट। एक जो ऊन का रेशा, ऊन का जो धागा होता है उसको या तो हम लोग हैंड निट करते हैं, यानी कि हाथ से या तो बुन लेते हैं या तो मशीन से बुन लेते हैं। जनरली हाथ से बुना जाता है, वो बहुत अच्छा बनता है। To make many beautiful patterns in different type of woollen dresses, और इसमें जो पैटर्न्स होते हैं ना, जैसे कि ऊन का कपड़ा जो भी होता है उसमें पैटर्न बना होता है और उस पैटर्न को बनाने के लिए हम लोग दूसरे कलर का ऊन बीच में यूज़ कर देते हैं और उसके बाद वो बहुत ज़्यादा सुंदर हमें दिखता है।
आगे यहाँ पे लिखा है now we know that the clothes we wear are prepared by the efforts of so many people. अब हम लोग जान गए कि जो कपड़ा हम लोग पहनते हैं उसमें बहुत सारे लोगों का एफर्ट इन्वॉल्व है। We need to take proper care of our clothes so that they look attractive and last longer. इसलिए हमें अपने क्लोथ्स का प्रॉपर केयर रखना चाहिए ताकि वो अच्छे से रहे, अच्छा दिखे हमेशा और लंबे समय तक वो चले। तो इस वीडियो में इतना ही। हमने इस चैप्टर के हर एक टॉपिक को डिटेल में डिस्कस किया। आई होप आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। जितना टॉपिक मैंने एक्सप्लेन किया सारा टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आया होगा। वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल रहा तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को अपने क्लासमेट के साथ जरूर शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखो और अच्छे से पढ़ाई करते रहो।